बहुत सारे लोग, बहुत सारे हमारे स्टूडेंट क्या होता है, polymorphism उनको समझ नहीं आता है, और अगर मान लो थ्योरेटिकल उनके समझ में भी आ जाता है तो प्रैक्टिकल चीज़ें उन्हें समझ में नहीं आती कि polymorphism एक्चुअली क्या होता है और उसको हम लोग कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। रन टाइम polymorphism क्या होता है, compile time polymorphism क्या होता है और हम उसको अपने Program में एक्चुअली कैसे यूज़ करते हैं, कैसे हम किसी ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी को, ऑब्जेक्ट के बिहेवियर को रन टाइम पे चेंज कर सकते हैं। तो इस video में मैं सारी चीज़ आपको बात बताने वाला हूँ, थ्योरेटिकल साथ ही साथ में प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट भी इसमें समझाने वाला हूँ। हम लोग IDE पे देखेंगे polymorphism कैसे होता है और हम लोग उसको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। अगर आपने ये video देख ली तो आपको polymorphism समझ में आ जाएगा और फिर दोबारा से आपको शायद कोई video देखनी ना पड़े या कहीं कॉन्सेप्ट ना पढ़ना पड़े। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको मैं सिखाता हूँ polymorphism एक्चुअली होता क्या है अपने इस video से। तो गाइस सबसे पहले देखते हैं polymorphism एक्चुअली होता क्या है। Polymorphism means many form. Polymorphism का मतलब होता है कई सारे फॉर्म्स। अब वो किसी चीज़ के भी फॉर्म्स हो सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे हम लोग सिर्फ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख रहे हैं तो polymorphism सिर्फ और सिर्फ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। किसी रियल टाइम या रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल भी ले सकते हो, जैसे कोई ऐसी चीज़ है जो अलग-अलग सिचुएशंस पे अलग-अलग बिहेव कर रही, तो वो भी एक तरीके का polymorphism है। तो polymorphism दो वर्ड से मिलकर बना है। पॉली, पॉली का मतलब होता है मेनी। पॉली का जो पहला, polymorphism का जो पहला सेक्शन वाला वर्ड है पॉली, उसका मतलब होता है मेनी, एंड मॉर्फ का मतलब होता है forms, that means many forms. इस वर्ड का मतलब ही है मेनी फॉर्म्स, कई सारे फॉर्म्स। तो कोई एक चीज होगी वो अलग-अलग डिफरेंटली बिहेव करेगी, वही polymorphism है। तो ये सिंपल सी डिफिनीशन है जो, जो आपको हर जगह मिल जाएगी। Polymorphism मींस मेनी फॉर्म। कैसे सिचुएशंस में अलग-अलग हिसाब से अलग-अलग हम लोग ऑब्जेक्ट्स को बिहेव करा सकते हैं। तो इसकी एक और डेफिनेशन हो सकती है, ability of an object to behave differently. Object के पास कितना एबिलिटी है, कैसे हम लोग ऑब्जेक्ट्स को बिहेव करा पाएंगे डिफरेंटली अलग-अलग तरीके से। तो सपोज एक ऑब्जेक्ट है, उसको हम लोग अलग-अलग कंडीशन में, अलग-अलग सिचुएशंस में अलग-अलग बिहेव करा रहे हैं, वही हमारा क्या होता है, polymorphism होता है। तो गाइस I think आपको समझ में आ गया होगा polymorphism क्या है। तो गाइस आगे बढ़ने से पहले हम लोग समझेंगे ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी। मतलब अगर हम टर्म यूज करेंगे ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी तो आप समझ जाइए कि ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी क्या होता है। तो अगर मैं बात करूं आगे चल के, तो ऑब्जेक्ट जब भी होता है तो ऑब्जेक्ट के अंदर फंक्शनैलिटी देने के लिए हम लोग लिखते हैं मेथड्स। ऑब्जेक्ट के अंदर फंक्शनैलिटी देने के लिए हम लोग लिखते हैं जावा में मेथड्स। तो यहाँ पे हमारे पास एक मेथड है जिसके दो पार्ट हैं, ठीक है, दो पार्ट है। मैं यहाँ पे आपको समझाना चाहूंगा कि वो कौन-कौन से दो पार्ट हैं। तो क्या सबसे पहला वाला पार्ट है हमारे पास ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, जिसके अंदर हम लोगों ने मेथड नेम, साथ ही साथ में आर्गुमेंट्स, रिटर्न टाइप, रिटर्न टाइप और मॉडिफायर्स लिख रखे हैं। तो इसको मैं बोलूंगा पहला पार्ट, ये मेथड का फर्स्ट पार्ट है। और दूसरा पार्ट है हमारी मेथड की बॉडी या फंक्शनैलिटी, उस मेथड की फंक्शनैलिटी। तो अब जब भी मैं आगे मूव करूंगा या आगे बढ़ूंगा तो मैं वहां पे मैं बात करूंगा ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी के बारे में। तो आप इनडायरेक्टली समझिएगा कि मैं उस ऑब्जेक्ट के अंदर जो फंक्शन या मेथड्स लिखे हैं उनकी मैं बात करने वाला हूं। तो अब देखते हैं polymorphism दो तरीके के होते हैं, मतलब ये जो डिफरेंटली हम लोग काम कराने वाले हैं वो बेसिकली दो तरीके की चीजें हैं।
सबसे पहला जो होता है वो compile time polymorphism होता है और दूसरा होता है रन टाइम polymorphism. अब दोनों में क्या डिफरेंस है? That means हमारे पास polymorphism है तो, बट ये भी दो तरीके का होता है, एक कंपाइल टाइम और एक होता है रन टाइम। अगर मैं छोटा सा एग्जांपल लूँ जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, तो जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हम चीज़ों को दो हिस्सों में करते हैं। सबसे पहले हम अपना Program लिखते हैं, then उसको कंपाइल करते हैं एंड then उसको कंपाइल होने के बाद रन करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। कंपाइलर हमारा Program कंपाइल करता है और इंटरप्रेटर जो हमारा जेवीएम है उसे हमें वो हमारा Program एग्जीक्यूट करता है। तो यहाँ पे हम उसी को रेफरेंस मानते हुए आपको ये चीज समझाने वाले हैं कि compile time polymorphism और रन टाइम polymorphism क्या होता है। अगर मैं यहाँ पे compile time polymorphism की बात करूं तो object is bound with their functionality at compile time. मतलब एक ऑब्जेक्ट है उसके अंदर फंक्शनैलिटी है। मैं यहाँ पे आपको समझाता हूं। एक ऑब्जेक्ट है, सपोज this is object, ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है एंड उसकी फंक्शनैलिटी एफ है। Program कंपाइल हुआ और उसी समय कंपाइलर ने ये चीज फिक्स कर दिया कि भैया इस ऑब्जेक्ट के अंदर ये फंक्शनैलिटी है और ये बाउंड हो गया, मतलब जुड़ गया, ऐसा बोलते हैं बाउंड मतलब जुड़ गया, ठीक है। तो इस ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी कंफर्म हो गई कि एट द compile time, उसी को हम लोग बोलते हैं compile time polymorphism. एक एग्जांपल और देता हूं। सपोज अभी मैंने आपको मेथड समझाया था, उसकी फंक्शनैलिटी समझाया था, तो अगर ये हमें कंपाइल टाइम पे ही पता चल जाएगा कि ये मेथड कॉल करेंगे और ये उसकी बॉडी एग्जीक्यूट होगी, कंपाइल टाइम पे फिक्स हो गया, तो वो होता है compile time polymorphism. मतलब हमारे पास एक सपोज टेस्ट नाम का एक फंक्शन है, एक टेस्ट नाम का फंक्शन है और इसकी एक बॉडी है। अगर कंपाइल टाइम पे ही ये फिक्स हो गया कि ये टेस्ट हम लोग कॉल करेंगे और ये उसकी बॉडी एग्जीक्यूट होगी, ये चीज फिक्स हो गई है या बाउंड हो गई है या एसोसिएट हो गई है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं compile time polymorphism. और इसका जस्ट रिवर्स है कि अगर object is bound with their functionality at run time, मतलब हो सकता है कि भाई हमारे पास जो मेथड था टेस्ट और टेस्ट की फंक्शनैलिटी है और हमने Program में तो लिख रखा है टेस्ट को मैंने कॉल कर रखा है, बट कंपाइल टाइम पे जब कंपाइलर ने Program को कंपाइल किया तो वो श्योर नहीं है अभी भी कि ये मेथड कॉल करने पे यही बॉडी चलेगी। हो सकता है कि एक टेस्ट और हो और हम मेथड ये वाला कॉल कर रहे हैं लेकिन बॉडी हमारी यहां वाली एग्जीक्यूट हो रही है। तो इस केस में इसको हम लोग बोलते हैं रन टाइम polymorphism की कंपाइल तो हुआ बट कंपाइलर कंपाइल तो कर दिया बट अभी भी श्योर नहीं है, मतलब ऑब्जेक्ट है वो अभी बाउंड उसके फंक्शनैलिटी से नहीं हुआ है, रन टाइम पे वो फंक्शनैलिटी चेंज भी हो सकती है। सिंपल सा इनडायरेक्टली समझाऊं तो अगर आपके पास कोई मेथड है आपके क्लास या ऑब्जेक्ट के अंदर, तो जब Program कंपाइल हुआ तो मेथड की बॉडी उससे बाउंड कंपाइल टाइम पे नहीं हुई, वो होगी जाकर रन टाइम पे। मतलब ये पता लगाएगा कौन, ये पता लगाएगा हमारा जेवीएम की उस फंक्शन को कॉल करने पे कौन सी बॉडी एग्जीक्यूट हो रही है। I think आपको समझ में आ रहा होगा। तो सिंपल सी डेफिनेशन है कि अगर ऑब्जेक्ट और उसकी फंक्शनैलिटी बाउंड होता है कंपाइल टाइम पे तो उसको बोलते हैं compile time polymorphism, और अगर ऑब्जेक्ट और उसकी फंक्शनैलिटी बाउंड होता है रन टाइम पे तो उसको बोलते हैं रन टाइम polymorphism.
Compile time polymorphism हम लोग जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अचीव कर सकते हैं with the help of overloading. अगर हम Overloading का कॉन्सेप्ट समझे हैं और उसको कर रहे हैं तो वही हमारा compile time polymorphism है। और रन टाइम polymorphism हम लोग करते हैं with the help of overriding. Overriding की हेल्प से हम लोग रन टाइम polymorphism करते हैं। ओवरराइडिंग में हम रन टाइम polymorphism करेंगे तो ओवरराइडिंग जब हम लोग करते हैं तो वहां पे हमें इनहेरिटेंस वगैरह की जरूरत होती है, पेरेंट चाइल्ड क्लास की जरूरत होती है। बट Overloading में हमें ऐसा कुछ भी नहीं करना होता है, हम एक ही क्लास के अंदर मल्टीपल मेथड्स बना सकते हैं, ओवरलोड कर सकते हैं। लेकिन जितने ओवरलोडेड मेथड होते हैं उन उनकी कॉलिंग फिक्स हो जाती है उनके नेम के साथ। उनकी कॉलिंग या उनके मेथड की कॉलिंग, जितने मेथड हैं उनकी मेथड की जो बॉडी होगी वो फिक्स हो जाएगी उनके नाम और आर्गुमेंट के साथ at compile time only. That's why it is a compile time polymorphism. But जो ओवरराइडिंग होगा उसमें एक ही मेथड पेरेंट में भी आएगा और चाइल्ड में भी आएगा, और अब वो मेथड पेरेंट में भी है चाइल्ड में भी है। अगर फंक्शन आपने मेथड आपने पेरेंट का कॉल किया तो कोई जरूरी नहीं कि वो पेरेंट की ही बॉडी कॉल करे, वो चाइल्ड की बॉडी भी कॉल कर सकता है depending upon the object inside that variable या रेफरेंस वेरिएबल। I think आपको समझ में आ रहा होगा। इसको और भी क्लियर करने के लिए चलते हैं हम लोग अपने IDE में और वहां पे प्रैक्टिकल परफॉर्म करते हैं। तो गाइस हम लोग आ गए हैं अपने इंटेलिजे आइडिया में और यहाँ पे करने वाले हैं हम लोग प्रैक्टिस या प्रैक्टिकल polymorphism का। तो हमने यहाँ पे एक पैकेज बना लिया है पॉली नाम से। राइट क्लिक करेंगे और एक नई क्लास बनाएंगे। सबसे पहले एक मेन क्लास बना लेंगे जहां पे हम लोग कॉलिंग करेंगे। तो ये हमारी मेन क्लास है एंड यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं अपना मेन मेथड एंड इस मेन मेथड के हम लोग ऐसे ही टेस्टिंग के लिए डाल देते हैं, this is just testing and देख लेंगे कि ये मेन मेथड एग्जीक्यूट हो रहा है कि नहीं। तो सिंपली राइट क्लिक करेंगे और रन कर देंगे। इतना बेसिक स्टेप I think सभी लोग कर लोगे और हमारा आउटपुट आ जाएगा लेफ्ट साइड में, यहाँ पे आउटपुट आ जाएगा, परफेक्ट है। एंड यहाँ से हम लोग आउटपुट देख के चीज़ें समझ जाएंगे। एंड चाहो तो आप इसको हल्का सा और इधर कर दो क्योंकि हमें यहाँ चीज़ें मेन दिख ही रहा है, कोई दिक्कत नहीं। अब सबसे पहले हम लोग करते हैं polymorphism कंपाइल टाइम वाला, मतलब हम लोग Overloading करेंगे। Overloading ऑलरेडी मैं सिखा चुका हूँ, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा ऊप्स वाली video का। बट फिर भी इसको और अच्छे समझने के लिए हम लोग Overloading करने के लिए क्लास बनाएंगे जिसका नाम दे देंगे यहाँ पे, जिसका नाम दे देंगे क्लास, क्लास का नाम देते हैं कुछ भी ऐसे देते हैं स्टूडेंट। एंड स्टूडेंट क्लास के अंदर हम लोग overloading that means compile time polymorphism करने वाले हैं, ठीक है। अब हम लोग दो फंक्शन बनाएंगे। अब जावा में फंक्शन को हम लोग मेथड बोलते हैं, तो यहां पे हम बनाएंगे public public void void read, public void read. Student के अंदर एक फंक्शनैलिटी है, इसका सिंपल सा मतलब होता है ये अभी हम लोग बना रहे हैं टेम्पलेट। स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट जब बनेगा तो उसके अंदर ये फंक्शनैलिटी होगी रीड की, और इसके अंदर हम लोग लिखेंगे student is reading X Y Z book.
सिंपल सा मैंने एक डेफिनेशन मतलब एक फंक्शनैलिटी दे दी है कि अगर आप रीड फंक्शन कॉल करोगे, स्टूडेंट से पूछोगे कि आप कौन सी बुक पढ़ रहे हो, तो स्टूडेंट इज रीडिंग या रीडिंग कर देते हैं या ऐसे थोड़ा शॉर्ट मैसेज देते हैं, reading X Y Z book, perfect है। अभी तक अगर आप स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट बनाते हो और रीड कॉल करते हो तो स्टूडेंट या reading X Y Z book आ जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। नाउ हम लोग यहाँ पे एक स्टूडेंट नाम से वेरिएबल लेंगे, student is equal to new student, perfect है। And student dot read function call करेंगे एंड अगेन हम लोग अपने Program को रन करेंगे एंड रन करेंगे तो हमें एक बढ़िया सा आउटपुट मिलेगा। ये देखिए, student is reading X Y Z book. अभी तक कोई polymorphism नहीं है, ना वो कंपाइल टाइम है और ना वो रन टाइम है, परफेक्ट है। अब हम लोग compile time polymorphism करेंगे और अब हम लोग चाहते हैं कि भैया हम स्टूडेंट को एक फंक्शनैलिटी और देना चाह रहे हैं, मतलब इसका जो ऑब्जेक्ट है वो डिफरेंटली बिहेव करना चाह रहे हैं, तो हम एक फंक्शन और बना देंगे, पब्लिक वॉइड रीड, ठीक है। लेकिन Overloading का रूल है कि आप इसका सिग्नेचर, जो इसका पैरामीटर्स है, उसे हमें पैरामीटर्स को डिफरेंट करना होगा। आप चाहे नंबर ऑफ पैरामीटर या नंबर ऑफ पैरामीटर्स अलग कर दें, मतलब आर्गुमेंट लिस्ट को डिफरेंट करना होगा, आप चाहे नंबर ऑफ पैरामीटर्स अलग कर दें, उसका टाइप अलग कर दें या उसका ऑर्डर अलग कर दें। तो हम यहाँ पे डिफॉल्ट मतलब जीरो पैरामीटर थे, यहाँ पे हम दे देंगे स्ट्रिंग बुक नेम, हम यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे। मतलब हम रीड कॉल करेंगे, ये वाला रीड, तो हम बुक नेम देंगे एंड स्टूडेंट वो वाली बुक पढ़ेगा, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एस आउट एंड लिख देंगे reading and then book name जो हमने पास किया है एंड then हम लोग देंगे बुक। तो अगर आप दूसरा मेथड यूज करोगे, कौन सा वाला मेथड, ये वाला मेथड यूज करोगे, तो हमें मिलेगा जो बुक नाम आप पास करोगे वो वाली बुक स्टूडेंट रीड करेगा। तो ये दोनों मेथड अब ओवरलोडेड है। ओवरलोडेड का मतलब नाम सेम है मेथड का, आपको मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आप बाहर से कोई देखेगा तो स्टूडेंट में रीड फंक्शन है, फंक्शनैलिटी एक ही है, but depending upon this parameter क्या होगा, कॉलिंग बॉडी की अलग अलग होगी, मतलब फंक्शनैलिटी चेंज हो जाएगी उस ऑब्जेक्ट की। मैं अभी आपको दिखाता हूं। अगर हमने स्टूडेंट डॉट रीड कॉल किया तो ऑब्वियसली बात है एक्स वाई जेड बुक आएगा, लेकिन अगर मैंने यहां पे पास कर दिया थिंक पाइथन, इसका मतलब अब जो रीड है इसी रीड की फंक्शनैलिटी चेंज हो जाएगी। देखिएगा मैंने रन किया और यहां पे आ जाएगा reading think Python. I think आपको समझ में आ गया होगा Overloading. ये होता है Overloading, ये है compile time polymorphism. आप लोग कहोगे कि सर ये compile time polymorphism कैसे है, हमको कैसे पता चलेगा compile time polymorphism? तो बिल्कुल यहां पे फिक्स है, कंपाइल टाइम पे ही ये पता चल जाएगा with the help of this parameter कि इस ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी क्या है। मतलब अगर हमें खुद पता है यार, अगर हम कुछ नहीं पास करेंगे तो हमें डिफॉल्ट फंक्शनैलिटी मिलेगी, मतलब ये वाली चीज मिलेगी, ये वाली चीज मिलेगी, और अगर हम कुछ पास कर देंगे, बुक नेम पास कर देंगे तो हमें ये वाली फंक्शनैलिटी मिलेगी। तो ये चीज कंपाइल टाइम पे ही डिसाइड हो चुका है कि इस ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी क्या-क्या होने वाली है रन टाइम पे। मतलब ये चीज बाउंड हो गया, इस ऑब्जेक्ट, इस स्टूडेंट ऑब्जेक्ट की फंक्शनैलिटी बाउंड हो चुकी है। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, दिस इज Overloading। अब ओवर, Overloading की कंडीशंस आप जाके पढ़ लीजिएगा कि बेसिकली Overloading क्या है। इसमें आपको नाम सेम रखना होता है एक ही क्लास के अंदर, पैरामीटर्स आपके आर्गुमेंट लिस्ट अलग करनी होती है, रिटर्न टाइप्स भी आप अलग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ये सारी चीजें आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं रन टाइम polymorphism। सबसे इंपॉर्टेंट रन टाइम polymorphism है। यहां पे बात आती है ओवरराइडिंग की। तो मेन मेथड में तो हम कुछ नहीं करेंगे, हम लोग मेन मेथड में जो भी लिखा है अभी थोड़ी देर के लिए कमेंट आउट कर देते हैं एंड आ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। स्टूडेंट ओवरराइडिंग करने के लिए मैं क्या करूंगा यार, मैं राइट क्लिक करूंगा और यहाँ पे एक नई क्लास बनाऊंगा यार। स्टूडेंट क्लास को हम लोग बंद कर देते हैं, राइट क्लिक करूंगा न्यू, एंड यहाँ पे हम बना देते हैं, बता देते हैं पर्सन, ठीक है। हमने क्लास बना दिया पर्सन, और उसके अंदर पब्लिक वॉइड, uh, शो डिटेल, एक फंक्शन मैंने बना दिया पब्लिक वॉइड शो डिटेल, मतलब हमारे पास एक शो डिटेल नाम का पर्सन के पास फंक्शन है। एंड, uh, यहाँ पे हम लिख देते हैं basic detail of basic details of person, ठीक है, बेसिक डिटेल ऑफ पर्सन मैंने डाल दिया, परफेक्ट है। अब अभी तक कोई ओवरराइडिंग नहीं हो रहा है, बट यहाँ पे ओवरराइडिंग मैं करने जा रहा हूं। मैं इस पर्सन की एक चाइल्ड क्लास बनाने जा रहा हूं जो होता है एम्प्लॉय। सपोज कोई भी एक चाइल्ड क्लास है, मैंने कहा, आ, एक क्लास बना देते हैं क्लास एम्प्लॉय, ये भी एक पर्सन है और एक्सटेंड कर रहा है ये पर्सन को, पर्सन की सारी फंक्शनैलिटी ये ले रहा है, मतलब इस क्लास की सारी फंक्शनैलिटी यहाँ पे लिया जा रहा है। अगर आप अलग बनाना चाहो तो अलग बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। न्यू, न्यू क्लास में ईएमपी क्लास बना देते हैं एंड यहाँ पे हम लोग लिखेंगे एक्सटेंड्स पर्सन। तो ऑब्वियस सी बात है, जैसे ही आपने फंक्शनैलिटी लिया, मतलब जैसे ही एम्प्लॉय को एक्सटेंड कराया आपके पर्सन क्लास से, ये वाला शो डिटेल वाला फंक्शन अपने आप से चला गया होगा, है ना। ओवर ओवरराइडिंग क्या कहता है कि हम लोग इस फंक्शन, जो फंक्शन पेरेंट से आ रहा है उसकी डेफिनेशन या उसकी बॉडी को चेंज कर सकते हैं। तो बिल्कुल हम लोग चेंज करने जा रहे हैं, पब्लिक वॉइड शो शो डिटेल, हम फिर से लिखेंगे डिटेल एंड यहां पे हम लोग बॉडी को चेंज कर देंगे, ये वाली एग्जैक्टली यहां। अब ओवरराइडिंग की कंडीशन है कि आपको सेम रखना है मेथड का नाम, एंड बहुत सारी कंडीशन होती है, आप इसको देख सकते हो। तो मेथड का नाम सेम रख दिया, रिटर्न टाइप कोवेरिएंट रख सकते हो एंड मॉडिफायर, एक्सेस मॉडिफायर की एक्सेसिबिलिटी आप बढ़ा सकते हो या बराबर रख सकते हो, कम नहीं कर सकते हो, ठीक है। यहां पे आप नई फंक्शनैलिटी दे सकते हो, तो मैं लिख दूंगा दिस इज या showing the detail of the employee, showing the detail of the employee, perfect है, showing the detail of the employee. Now अब बात आती है कि रन टाइम polymorphism कैसे होगा। रन टाइम polymorphism होगा, देखिए कैसे। हम लोग आते हैं अपने मेन क्लास में और यहाँ पर रन टाइम polymorphism करेंगे। कैसे करेंगे, हम एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे दैट इज अ पर्सन। मैं एक पर्सन बनाने जा रहा हूं। पर्सन, आप नया पर्सन क्लास भी यूज कर सकते हो पर्सन बनाने के लिए। तो अगर आप person dot show detail call करोगे तो ऑब्वियस सी बात है ये जो ऑब्जेक्ट है न्यू पर्सन, ये ऑब्जेक्ट पर्सन का है। और ऑब्वियस सी बात है कि जब आपने person dot show detail call किया तो यहां पे कॉल हुआ पर्सन वाला शो डिटेल। अगर मैं रन करूं तो आप देखोगे, आप देखोगे यहां पे, तो यहां पे आउटपुट आ चुका है बेसिक डिटेल ऑफ पर्सन। इसका सिंपल सा मतलब है कि ऑब्जेक्ट हमारे पास जो है न्यू पर्सन, जो ऑब्जेक्ट है वो हमारे पास पर्सन क्लास का, इसीलिए शो डिटेल कॉल हुआ। अब ध्यान से देखिए मैजिक यहां पे आएगा। अगर मैं यहां पे पर्सन डॉट शो डिटेल है, दैट मींस ये कॉलिंग है, ये हमारी फंक्शनैलिटी है, यहां से हमारा काम हो रहा था, एक्चुअल फंक्शनैलिटी इस वाले मेथड से आ रही है। जब आप इसको कॉल कर रहे हो तब हमारा काम हो रहा है, फंक्शन तब एग्जीक्यूट हो रहा है, मेथड तब एग्जीक्यूट हो रहा है। अगर मैं यहां पे ऑब्जेक्ट चेंज कर दूं, यहां पे ऑब्जेक्ट कर दूं ईएमपी, दैट मींस अभी मेरा सब कुछ सेम है, जो कॉलिंग आपका रहता है फंक्शनैलिटी, इसको आपने चेंज नहीं किया है, आपने जो ऑब्जेक्ट है बस उसी को चेंज कर दिया। और इस केस में मैं रन करूंगा तो आप देखिएगा यहां पे, आप देखिएगा, ये देखिए showing the detail of employee class. इसका मतलब आपने सिर्फ ऑब्जेक्ट को चेंज करके फंक्शनैलिटी को चेंज कर दिया। और ये डिसीजन है, ये रन टाइम पे होता है कि भैया हमें पेरेंट को कॉल करना है कि चाइल्ड का कॉल करना है, based on, based upon this object. Person type वही है, पेरेंट क्लास ही टाइप है और सो डिटेल वही कॉल हो रहा है, बट ऑब्जेक्ट उसके अंदर कौन सा है उसके अकॉर्डिंग रन टाइम पे उसकी बॉडी, मेथड की बॉडी एग्जीक्यूट होती है। इसको हम लोग बोलते हैं रन टाइम polymorphism. इसको और अच्छे से मैं समझाता हूं। सपोज हमारे पास एक और क्लास है राम। राम क्लास तो है बट इसको ऐसा सोचिए राम एक बंदा है, ठीक है, राम एक बंदा है और राम के पास, राम के पास, राम के पास यहां पे मैं एक फंक्शन बना रहा हूं। राम के पास suppose Ram public void do work, public void do work, ठीक है। हमारे पास राम को मैंने एक काम दे दिया है वर्क का, मतलब एक काम दे दिया है, और जब राम से बोलूंगा डू वर्क, आप काम करो, तब राम अपना काम करना स्टार्ट कर देगा और वो कुछ भी हो, ठीक है। लेकिन राम से मैं बोलूंगा यार जब डू वर्क में कॉल करूंगा तो मैं तुम्हें एक पैरामीटर दूंगा और वो पैरामीटर होगा बेसिकली पर्सन का एक ऑब्जेक्ट। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा क्या होगा। मतलब राम को जब भी मैं कॉल करने के लिए बोलूंगा कि भैया राम डू वर्क, जब आप ये फंक्शन कॉल करो या राम की फंक्शनैलिटी जब मैं यूज करने की कोशिश करूंगा डू वर्क, तो मैं इस मैंने इससे प्रॉमिस कर लिया कि भाई मैं आपको एक पर्सन का ऑब्जेक्ट दे दूंगा। और इस पर्सन के ऑब्जेक्ट के पास एक फंक्शन है, सो डिटेल आप इसको कॉल कर लीजिएगा। मतलब ये मैंने राम को असाइन कर दिया है वर्क, और अगर मैं यहाँ पे जाऊंगा, मैं लिखूंगा डूइंग, या सिंपल से आप कुछ मत लिखो, कोई दिक्कत नहीं, इसको हटा दो, फंक्शनलिटी। तो राम के पास एक फंक्शनैलिटी है डू वर्क। जब डू वर्क कॉल होगा तो हम उसको एक ऑब्जेक्ट दे देंगे, पर्सन का ऑब्जेक्ट दे देंगे, और वो राम अपना काम करना स्टार्ट कर दे। राम से कोई मतलब ही नहीं है, Ram person dot show detail call कर लेगा। अब देखो राम को कुछ भी नहीं पता चलेगा और उसका, उसकी फंक्शनलिटी चेंज हो जाएगी, डू वर्क की फंक्शनलिटी अपने आप से चेंज हो जाएगी। मैं यहां से, ध्यान से देखिए, मैं मेन से कॉल करने जा रहा हूं, मेन से देखिए मैं राम का एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, Ram Ram is equal to new Ram and Ram Ram dot do work call करूंगा और यहां पे पर्सन ऑब्जेक्ट पास कर दूंगा। दैट्स इट। ये वाला पर्सन ऑब्जेक्ट मैंने यहाँ पे पास कर दिया और अब मैं रन करता हूं। सो आप देखोगे ये जो आउटपुट आएगा, ये देखिए, so showing the detail of the employee, ये ऑब्जेक्ट, ये आउटपुट आ रहा है आपके इस डू वर्क के अंदर से, यहां से, ठीक है। अब बिना इस कोड को चेंज किए हुए हम यहां पे अगर मैं न्यू पर्सन कर दूं तो पूरी पूरी कहानी चेंज हो जाएगी। आप देखिएगा इसी फंक्शन, ये मेथड जो कॉल हो रहा है, इसी की बॉडी अपने आप से चेंज हो जाएगी। अगर मैं रन कर रहा हूं, रन कर रहा हूं, ये देखिए बेसिक डिटेल ऑफ पर्सन, मतलब इस, इस वाले राम वाली क्लास में तो कुछ चेंज ही नहीं करना पड़ रहा है, राम वाली क्लास में हमें कुछ चेंज ही नहीं करना पड़ रहा है, लेकिन उसकी फंक्शनलिटी हम लोग रन टाइम पे चेंज कर दे रहे हैं। This is run time polymorphism. अगर और भी फंक्शनलिटी चेंज करना चाह रहे हो तो आप एक नई क्लास बना सकते हो श्याम, आप एक नई क्लास बना सकते हो Shyam, and Shyam extends person, ठीक है। एंड एक बार पर्सन बन गया तो हम लोग मेथड को ओवरराइड भी कर सकते हैं, अपने शो डिटेल वाले मेथड्स को यहाँ पे ओवरराइड कर सकते हैं और नई फंक्शनलिटी लिख सकते हैं। ओवरराइड एनोटेशन लिखा रहने दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम लिख देंगे दिस इज न्यू फंक्शनैलिटी, ठीक है। एंड अब हम लोग क्या कर सकते हैं, मेन से सारी कहानी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग ऑब्जेक्ट पास कर सकते हैं श्याम का, एंड दैट्स इट। आप देखिए रन टाइम पे आउटपुट फिर से डू वर्क का चेंज हो जाएगा। This is new functionality. I think आपको समझ में आ, आ गया होगा। This is a run time polymorphism, मतलब हम लोग फंक्शनैलिटी को रन टाइम पे बहुत आसानी से चेंज कर सकते हैं with the help of run time polymorphism and overriding use होता है रन टाइम polymorphism को अचीव करने के लिए। ये वीडियो आई थिंक बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको चीजें समझ में आई तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, कुछ भी अगर आपको समझ में नहीं आया या डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए, और आप कहां से हो ये जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।